भगवान श्री कृष्ण gita में ओमकार के बारे में बात करते हैं। भगवान कहते हैं, वचनों में मैं एक अक्षर ओमकार हूँ। ओमकार एक अक्षर है जो तीन ध्वनियों से मिलकर बना है। तीन मौलिक ध्वनियाँ अ, उ और म। ये जो तीन ध्वनियाँ हैं, इन तीन ध्वनियों से मिलकर ओमकार बना और इस ओमकार, इस महाबीज से फिर सारे संसार की उत्पत्ति हुई है। अब हम इसको थोड़ा गहराई से समझते हैं। जो वेस्टर्न साइंस है वो कहती है कि समस्त जीवन का जो आधार है वह विद्युत है, यानी इलेक्ट्रॉन्स है। जो भारतीय प्रज्ञा है वो कुछ और कहती है। वो कहती है विद्युत नहीं, साउंड यानी कि ध्वनि, यही आधार है। तो वेस्टर्न साइंस विद्युत की बात करती है और भारतीय प्रज्ञा जो है वो ध्वनि की बात करती है। कहते हैं कि जो साउंड है वो आपके अंदर अलग-अलग तरह की भावनाएं पैदा करती हैं, अलग-अलग तरह के इमोशंस, और उसके कारण फिर आपका बिहेवियर बनता है। तो वेस्ट में वेस्टर्न साइंस ये कहेगी कि विद्युत आधार है और विद्युत से ही साउंड एनर्जी बनती है। परंतु भारतीय प्रज्ञा इसका बिल्कुल उल्टा कहती है कि साउंड जो है उससे विद्युत की उत्पत्ति हो सकती है और होती ही है। तो एक विशेष प्रकार से पड़ी हुई जो विद्युत है या लयबद्धता है, वेस्टर्न साइंस के अकॉर्डिंग वो साउंड एनर्जी बनती है। परंतु हमारा जो दर्शन है वो एग्जाम्पल तानसेन के देता है, चाहे वो कहानी सही है या नहीं, परंतु जो मूल बात है वह यह है कि जब कोई राग बोला जाता है, कोई साउंड प्रोड्यूस की जाती है, कोई ध्वनि प्रोड्यूस की जाती है, तो उससे जो है विद्युत का निर्माण होता है, अग्नि भी पैदा हो जाती है। तो दोनों कहीं ना कहीं गहरे में एक दूसरे के साथ संयुक्त हैं। जैसे आइंस्टाइन का E is equal to M C square, ये पूरे भौतिक शास्त्र का निचोड़ है, अभी तक की रिसर्च का निचोड़ है। ऐसे ही जो ओमकार है वो भारतीय शास्त्रों का निचोड़ है। शास्त्र चाहे छूट भी जाए लेकिन ओमकार नहीं छूट सकता। जो ओम है यदि हम उसी को गुंजाते चले जाएं, उसी की ध्वनि को अंदर ही अंदर बार बार रिपीट करते जाएं, तो उसी से ही ज्ञान पैदा हो जाता है। अनेक शास्त्र बन जाते हैं, विस्तार आ जाता है।
तो नाद योग कहता है कि पहले ओमकार आया और ओमकार से ही फिर सारे संसार की रचना हुई, यानी कि सारा संसार बनता चला गया। जो साधक है वो थोड़ा सा उल्टा करता है। वो क्या करता है, वो संसार से ओमकार की तरफ चलता है, यानी अपने आप को मिटाता जाता है। ओम की ध्वनि साधना में गुंजाते गुंजाते वो खुद मिट जाता है, उसका अहंकार मिट जाता है और अंत में परमात्म सत्ता में प्रवेश हो जाता है, निराकार ओमकार में प्रवेश होता है। ये मानव निर्मित ध्वनि नहीं है, ये वो ध्वनि है जो अस्तित्व में गूंज रही है। जब हम ध्यान में, मौन में बैठते हैं, शांति में बैठते हैं, उस समय ये ध्वनि हमारे अंदर आनी शुरू हो जाती है। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं गीता में कि मैं यज्ञों में जप यज्ञ हूँ। अब हम इसको भी समझें। यज्ञ यानी कि कोई ऐसी एक योजना, कोई एक ऐसी व्यवस्था जिसके माध्यम से हम अस्तित्व से जुड़ जाते हैं। हम अस्तित्व से टूटे हुए हैं, हम अस्तित्व से जुड़े हुए नहीं हैं। हमें जुड़ना है वापस उसी अस्तित्व में, तो उसके अलग-अलग मार्ग होते हैं। उन मार्गों का हमें चयन करना होता है कि एक मार्ग हमने पकड़ लिया। तो अनेक तरह की यज्ञ हैं जिन्हें इसकी नॉलेज नहीं, उन्हें लगता है कि ये तो सिर्फ एक कर्म कांड है, क्रियाकांड चल रहा है, इससे क्या होगा, इससे क्या लाभ होने वाला है। लेकिन जो इसकी बेसिक साइंस को जानते हैं वो जानते हैं कि किस यज्ञ से क्या लाभ होता है, किस तरह से आपके अंदर बदलाव आता है। तो जैसे किसी आदिवासी को लेकर आया जाए और किसी कंप्यूटर के सामने बैठा दिया जाए और कहा जाए कि इसके माध्यम से आप अपने दूर बैठे किसी साथी से डायरेक्ट बात कर सकते हो, तो उसको विश्वास ही नहीं होगा। उसे लगेगा ये क्या नाटक है, ये क्या पागलपन है। एक बॉक्स सामने रख दिया गया है और कुछ तारों का जाल बिछा दिया गया है, ये कैसे संभव है। या उसके सामने रेडियो को खोलकर दिखा दिया जाए तो उसे समझ ही नहीं आएगा कि कैसे ध्वनि इसमें निर्मित हो सकती है, कैसे दूर दूर की साउंड्स इसमें आ सकती हैं, समाचार सुने जा सकते हैं, उसे समझ नहीं आएगा। ऐसे ही बहुत से लोगों को जो वैदिक साइंस है उसके बारे में पता ही नहीं है, पता नहीं चलता। सिगमंड फ्रायड ने अपने संस्मरणों में लिखा कि एक बार मेरे शहर में, छोटे से शहर में वो रहते थे, कि देहात से, विलेज से कोई एक व्यक्ति उनके घर मेहमान हुआ। अब उसने कभी ये बिजली देखी नहीं थी उस समय, लालटेन चलती थी। तो वह देखकर हैरान हो रहा था कि घर में रात में भी कैसे रोशनी है बिना लालटेन के। तो वह जब रात्रि में अपने कक्ष में सोने गया तो सोचा कि मैं अपने आप इस लालटेन को बुझा लूँगा, यानी इस बल्ब को बुझा लूँगा, किसी से पूछूंगा तो मेरी मजाक बन जाएगी। रात भर उसने कोशिश की, बल्ब को फूंकता रहा, कुर्सी लगाकर ऊपर चढ़ा, सब तरह की व्यवस्था करने की कोशिश की, लेकिन उस बिजली को बुझा नहीं पाया।
जब सुबह उठता है तो फ्राइड से उसने आखिरी में पूछा हार के कि ये बंद कैसे होती है, रात को ठीक से सो भी नहीं पाया मैं, रात भर ये रोशनी जलती रही। तो फ्राइड ने बटन दबाया और बल्ब बंद हो गया। तो वो हैरान हो गया कि ऐसी भी कोई व्यवस्था होती है कि एक बटन दबाने से जो है ये जो लालटेन है यानी कि जो बल्ब है ये बंद हो जाता है, उसे पता ही नहीं था। तो अलग-अलग तरह की व्यवस्थाएं होती हैं जो हमारे ऋषियों ने, मुनियों ने बनाई हैं, जिसके माध्यम से हम परमात्मा से जुड़ते हैं। भगवान कहते हैं जप यज्ञ श्रेष्ठ है, यानी जपना, एक ही मंत्र को दोहराते जाना, एक ही बात को दोहराने से हम अपने भीतर उसकी ध्वनि निर्मित करते हैं, जिसके माध्यम से फिर उसका असर हमारे बॉडी पे आता है, हमारे हार्मोन्स पे आने लग जाता है, हमारे बिहेवियर पे आने लग जाता है और उसके द्वारा हमारे आसपास का संसार निर्मित होने लग जाता है। तो ओमकार की जो ध्वनि लगातार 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 गुंजाता जाता है, उसके आसपास फिर वैसा एक अलग वातावरण बनता है, वो एक ब्रॉडकास्टिंग स्टेशन बन जाता है, उसके रोम रोम से ओम की ध्वनि प्रसारित होने लग जाती है। और वो जो ध्वनि है वो परम ध्वनि जो है ब्रह्मांड में जो चल रही है उसके साथ उसका कनेक्शन होने लगता है। तो व्यक्ति बदलने लगता है, उसको अलग-अलग चीज़ें अनुभव में आने लगती हैं। जो चीज़ें अनुभव में अभी नहीं आ रही वो सूक्ष्म अनुभव उसको होने लग जाते हैं, उसे पता चलने लग जाता है कि क्या चीज़ें और हैं अस्तित्व में। प्रकृति अपने रहस्य खोलने लगती है। जैसे कोई टीवी देख रहा हो तो उसे पता नहीं चलता कई बार कि पैर सो गया है या कहीं बॉडी में दर्द हो रहा है। टीवी बंद होता है तो याद आता है कि हाँ पैर सो गया, पैर फैलाना चाहिए। उसी प्रकार से जो व्यक्ति ओमकार में, मंत्र ध्वनि में गुम हो जाता है, वो व्यक्ति अपने आप को एक अलग ही लोक में पहुंचा देता है। चेतना आबद्ध हो जाती है, एक ही तरफ, एक ही दिशा में बहने लग जाती है। तो ऐसे ध्वनि को प्रोड्यूस करना और अपने अंदर एक सुंदर से स्वर्ग का निर्माण करना, यही एक साधक का कर्तव्य होता है। और अगर हम ऐसे सुंदर से लोक में प्रवेश कर जाते हैं जहाँ शांति है, जहाँ आनंद है, जहाँ हिमालय जैसी स्थिरता है, तो समझिए फिर हमारा जीवन सफल हो जाता है। सभी को hariom.